हाय गाइस, अगर आपको भी मेरी तरह रायता पसंद है तो एक बार ये बूंदी का मसाला रायता ज़रूर ट्राई कीजिएगा कि ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है और बनाने में बेहद ही आसान। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए ना सबसे पहले हम चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए ना मिक्सर जार में हम धनिया ऐड कर देंगे। तो ध्यान दें, धनिया को अच्छे से धुल कर लीजिएगा। फिर इसमें ऐड कर देंगे पुदीना, इसे भी मैंने धुल कर लिया है। दो से तीन हरी मिर्ची के टुकड़े ऐड कर देंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे बर्फ़। आप चाहें तो बर्फ़ की जगह पानी भी ऐड कर सकते हैं। और बस सभी चीज़ों को पीस लेंगे। अब ना एक बड़ा सा बोल लेंगे, इसमें दो कप ठंडा ठंडा दही ऐड कर देंगे। ठंडा ठंडा इसलिए क्योंकि इस टाइम गर्मियों का सीज़न है, तो खट्टा दही लेंगे तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। फिर इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक, साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग काला नमक। अभी इसमें आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे और बस इसे अच्छे से फेंट लेंगे। इसमें जो दाने से रहते हैं ना वो नहीं रहने चाहिए, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आता रायते का। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से फेंट कर ले लिया है। अभी जो हमने धनिया और पुदीना का पेस्ट बनाया था ना, उसे इसमें ऐड कर देंगे और फिर से इसे फेंट लेंगे। तब तक मैं इसे फेंट रही हूँ, आप मुझे कमेंट में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आप मेरी ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें पुदीना और धनिए का हल्का सा ग्रीन कलर आ गया है, जिससे हमारा रायता देखने में अच्छा लगेगा। अभी इसमें ढेर सारे हम आइस क्यूब्स के टुकड़े ऐड कर देंगे। इससे क्या है, हमारा रायता लंबे समय तक ठंडा बना रहेगा। और अपने हिसाब से इसमें पानी डाल दीजिए, जितना भी आपको गाढ़ा या पतला रायता चाहिए। और पानी भी मैंने ठंडा लिया है। फिर इसमें ऐड करेंगे ढेर सारी बूंदी। मैंने यहाँ पर मसाला बूंदी ली है, आप सिंपल भी ले सकते हैं। और अगर आप वेजीज़ में रायता पसंद करते हैं तो आप इसमें चॉप वेजीज़ या फिर खीरा, गाजर या फिर लौकी वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे भोज मसाले का छाछ मसाला। इससे टेस्ट बहुत ही मज़ेदार आता है और रायते में एक अलग ही फ्लेवर आ जाता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर सकते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मेन पॉइंट है तड़का लगाना, क्योंकि तड़के के बिना रायता अधूरा सा लगता है। तो हींग ज़ीरे का तड़का लगाएंगे विद सरसों के तेल में। तो ये लीजिए हमारा तड़का भी लग चुका है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब फटाफट से इसे सर्व करेंगे और ठंडा ठंडा एंजॉय करेंगे, चाहे तो खाने के साथ या फिर ऐसे ही। इसे तो दिन रात पियो, बिल्कुल नुकसान नहीं करता और टेस्टी बनता है। तो ज़रूर से ट्राई करना और हाँ, मुझे ये ज़रूर बताना आपके यहाँ रायता कैसे बनता है। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।